Pregnancy के दौरान महिला को कितना खाना खाना चाहिए, ये जानना महिला के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि pregnancy के दौरान अगर आप सही से खाना नहीं खाती या फिर सही समय पर खाना नहीं खाती तो उसकी वजह से आपकी बॉडी में मिनरल्स, प्रोटीन इन सभी की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से महिला को बहुत सारी परेशानियां होती हैं। हार्ट बर्न की प्रॉब्लम होती है, एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है और इसके अलावा बच्चे के डेवलपमेंट पर भी इसका असर पड़ता है। तो ऐसे में ये जानना कि आपको कितना खाना है और कब खाना है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज की इस video में हम इसी के बारे में बात करेंगे। video पसंद आए तो video को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव videos के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर ज़रूर सेट कर दें। चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि आपको खाना कितना खाना चाहिए। तो pregnancy का एक थंब रूल है कि आपको दिन में कम से कम छः बार खाना खाना चाहिए और लगभग हर डेढ़ घंटे पर आपको कुछ ना कुछ खाते रहना है। अब इसके लिए आप क्या कर सकती हैं कि सुबह उठने के बाद तीस मिनट के अंदर आपको कुछ ना कुछ खा लेना है। आप हल्का फुल्का कुछ खा लें ताकि आपको जो एसिडिटी या मॉर्निंग सिकनेस की प्रॉब्लम हो रही है उससे थोड़ा सा आराम मिल जाए। इसके बाद आपको ब्रेकफास्ट लेना है। ब्रेकफास्ट के बाद फिर आपको एक फ्रूट ब्रेक लेना है, जिसमें आप सैलेड वगैरह फ्रूट के अच्छी तरीके से काट के अलग-अलग वैरायटी के फ्रूट्स, सीजनल फ्रूट्स पर आप ज़्यादा ध्यान दें, उनको ज़रूर खाएं। इसके बाद आपको लंच ब्रेक लेना है। लंच में आप इनफ क्वांटिटी में खाना खा सकती हैं, जितना आपको लग रहा है कि आपको इतना खाना चाहिए उतना खाना आप खा सकते हैं। इसके बाद लगभग डेढ़ घंटे बाद आपको एक सूप ब्रेक लेना है। या तो आप सूप ले सकती हैं या आप सैंडविच ले सकती हैं या फिर आप रोस्टेड ड्राई फ्रूट्स वगैरह ले सकती हैं, लेकिन आपको ये ज़रूर लेना चाहिए। इसके बाद डिनर के टाइम पर आपको डिनर लेना है, लेकिन एक बात का ध्यान रखना है कि डिनर में आपको थोड़ा लाइट फूड लेना है, मतलब कम खाना लेना है, बहुत ज़्यादा खाना नहीं लेना है, क्योंकि यही खाना अगर आपके पेट में बचा रहेगा तो सुबह के वक्त आपको मॉर्निंग सिकनेस की प्रॉब्लम फिर से हो जाएगी। इसके बाद लगभग एक से डेढ़ घंटे बाद आपको एक गिलास दूध ज़रूर लेना है। तो इस तरीके से आपको खाने को बैलेंस करना है ताकि आपको अच्छी क्वांटिटी में मिनरल्स भी मिलते रहें, विटामिन्स भी मिलते रहें और आपको कोई समस्या ना हो, बच्चे की डेवलपमेंट भी अच्छे से होती रहे। अब आपको कौन सी सब्जियां खानी है, कौन से फ्रूट्स खाने हैं, उसके ऊपर हमने पहले ही एक video बनाई हुई है जिसका लिंक ऊपर I card में और नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने दिया हुआ है, तो आप उस video को इस video के बाद ज़रूर देख लें। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी आज की ये video पसंद आई होगी। तो इस video को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर ज़रूर सेट कर दें। अगर कोई सवाल है तो comment बॉक्स में ज़रूर लिखें। चलिए मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।